Hello student, BA first year sociology second paper. Today our topic is major problem of the tribes. But major problem of the tribes से पहले हम थोड़ा सा इसके वर्गीकरण के बारे में जानेंगे। Tribal social structure and and general classification, जनजातीय सामाजिक संरचना तथा सामान्य वर्गीकरण। ओके, भारत की जनजातियों में सामाजिक संरचना से संबंधित विशेषताएँ एक दूसरे से काफी भिन्न हैं। राल्फ पिडिंगटन ने लिखा है कि सामाजिक संरचना के निर्माण में सामाजिक स्तरीकरण की व्यवस्था, विवाह, परिवार तथा नातेदारी व्यवस्था का प्रमुख स्थान है। अनेक विद्वानों ने जनजाति की अर्थव्यवस्था, धार्मिक विश्वास तथा आदिम कानूनों के आधार पर भी जनजातियों की सामाजिक संरचना को स्पष्ट करने का प्रयत्न किया है। मैंडलबाम ने नातेदारी, सामाजिक स्तरीकरण, पूंजी के स्वरूप, पूंजी के स्वरूप और धर्म की प्रकृति तथा एक विशेष जीवन शैली को जनजातीय सामाजिक संरचना की प्रमुख इकाइयों के रूप में स्वीकार किया है। ओके, अब है इसका जनरल क्लासिफिकेशन। जनजातियों का जनरल, जनरल क्लासिफिकेशन जनजातियों की सामाजिक संरचना संबंधी भिन्नताओं को समझने के लिए आवश्यक है कि विभिन्न आधारों पर उनके वर्गीकरण को स्पष्ट किया जाए। ओके, फर्स्ट है आपका भौगोलिक आधार पर वर्गीकरण। गुहा तथा डीएन मजूमदार ने भारत की सभी जनजातियों को निवास के आधार पर तीन भागों में बांटा है, तीन मुख्य भौगोलिक क्षेत्रों में बांटा है। फर्स्ट है उत्तर तथा पूर्वी क्षेत्र, सेकंड है मध्य क्षेत्र और थर्ड है दक्षिणी क्षेत्र। ओके, अब सेकंड पॉइंट है इसमें भाषाई आधार पर वर्गीकरण। भाषाई आधार पर वर्गीकरण द्रविड़ भाषा परिवार, ऑस्ट्रिक भाषा परिवार और चीनी तिब्बती भाषा। ओके, अब नेक्स्ट है आपका आर्थिक आधार पर वर्गीकरण। आर्थिक आधार पर वर्गीकरण इसे भी तीन चार भागों में बांटा गया है। जनजातियों को मुख्य रूप से चार भागों में बांटा है। शिकार करने और खाद्य पदार्थों का संग्रह करने वाली जनजातियां, ओके, जैसे कादर, चेचू, कुकी आदि। और क्या है, यह लोग जानवर और मछलियों का शिकार करने के साथ जंगल में खाने योग्य जो भी पदार्थ होते हैं उनका संग्रह करके अपना जीवन यापन करते हैं। सेकंड पॉइंट है पशुपालन और थर्ड है कृषक जनजातियां जो स्थायी खेती के द्वारा अपना जीविकोपार्जन करती हैं। एंड नेक्स्ट उद्योग में काम करने वाली जनजातियां जैसे संथाल, गोंड, मुंडा, भील। ओके, अब नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट पॉइंट है सांस्कृतिक आधार पर वर्गीकरण।
सांस्कृतिक आधार पर वर्गीकरण, इसमें पहली श्रेणी में वो जनजाति आती हैं जो जंगली पहाड़ी क्षेत्रों में रहने के कारण बाहरी संस्कृति से बहुत कम प्रभावित हुई। ओके, दूसरी में वो आएँगी जो सभ्य समाजों के संपर्क में आने लगी। एंड थर्ड, जनजातियों की संख्या सबसे ज़्यादा है, ये वो है जो जनजाति जो सभ्य समाजों के निकट संपर्क में आने के फलस्वरूप अपनी मौलिक संस्कृति से दूर हटती जा रही हैं। ओके, और चौथी में वे हैं जिन्हें चौथी श्रेणी में आने वाली जनजातियों को एल्विन ने कुलीन जातियाँ भी कहा है। ओके, सो प्रजाति आधार पर जनजातियों का वर्गीकरण अनेक विद्वानों ने इस प्रकार किया है। कुछ जनजातियों में भूमध्य सागरीय प्रजाति के लक्षण पाए जाते हैं। केरल और उड़ीसा की जनजातियाँ भी इसी वर्ग में आती हैं। अब है हमारा point, major problem of the tribes. Okay, जनजातियों के प्रमुख समस्याएँ। स्वतंत्रता के बाद विभिन्न विकास योजना, विभिन्न विकास योजनाओं, ओके, शिक्षा और नगरीकरण के फलस्वरूप जब जनजातियों का, जब जनजातियों का बाहरी समूहों से संपर्क होना आरंभ हो गया तो उन्हें उसका कुछ लाभ मिलने के बाद भी उनमें अनेक सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्याएँ बढ़ने लगी। जनजातियों को आज जिन प्रमुख समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है उन्हें संक्षेप में निम्नांकित रूप से समझा जा सकता है। फर्स्ट है सामाजिक समस्याएँ, सेकंड आर्थिक समस्याएँ, थर्ड सांस्कृतिक समस्याएँ, फोर्थ है आपका स्वास्थ्य पोषण की समस्याएँ एंड फिफ्थ शिक्षा संबंधी समस्याएँ। ओके, तो सामाजिक समस्या मतलब सोशल प्रॉब्लम। सोशल प्रॉब्लम में क्या आता है? मजूमदार और मदान ने बताया कि आज बाहरी समूहों के संपर्क में आने के कारण जनजातियों के परंपरागत सामाजिक संगठन में अनेक ऐसे परिवर्तन हुए जिनके कारण आदिवासी अपनी एक अलग समाज पहचाने, जो उनकी सामाजिक पहचान है उसे वो खोते जा रहे हैं। ओके, अपनी सामाजिक पहचान क्या करते आ रहे हैं? खोते जा रहे हैं। हिंदुओं के संपर्क में आने से जनजातियों में भी बाल विवाह का प्रचलन होने लगा। इसके फलस्वरूप जिन जनजातियों में कुछ समय पहले तक परिवार, विवाह और संपत्ति के क्षेत्रों में स्त्रियों के अधिकार पुरुषों से ज़्यादा थे, ओके, स्त्रियों के अधिकार पुरुषों से अधिक थे, उन जनजातियों में स्त्रियों को अनेक अधिकारों से वंचित किया जाने लगा। बहुत सी जनजातियों ने अपने क्षेत्र से बाहर निकलकर औद्योगिक का, औद्योगिक काम शुरू कर दिए और उन पर अपने परिवार का नियंत्रण कम होने लगा। इससे जनजातियों में विवाह विच्छेद, पारिवारिक तनाव और बच्चों के प्रति उदासीनता की दशा भी पैदा होने लगी। तो पारिवारिक विघटन से भी संबंधित इस तरह की समस्याएँ जनजातियों के बीच में आने लगी। अब नेक्स्ट है आर्थिक समस्याएँ। आर्थिक समस्याएँ मतलब इकोनॉमिक प्रॉब्लम। जनजाति की आज एक प्रमुख समस्या गरीबी और बेरोजगारी की है। इसका मुख्य कारण इन कुटीर उद्योगों का पतन हो गया जो जंगल से प्राप्त होने वाले पदार्थों पर निर्भर थे। जनजातियों के विकास के लिए सरकार द्वारा जो योजनाएँ लागू की जाती हैं, भ्रष्टाचार के कारण जनजातियों को उसका बहुत ही कम लाभ मिल पाता है। अब नेक्स्ट है आपका सांस्कृतिक समस्याएँ, कल्चरल प्रॉब्लम। ओके, जनजातियों की जो सांस्कृतिक समस्याएँ उनका मुख्य संबंध ईसाई और हिंदू धर्म को मानने वाले बाहरी समूह के संपर्क में आने से है। इन्हें मजूमदार ने संस्कृति ग्रहण की समस्या भी कहा है। जिन आदिवासी ने हिंदू और ईसाई धर्म को ग्रहण कर लिया, जिन हिंदुओं ने ईसाई धर्म को ग्रहण कर लिया, उनमें जनजाति धर्म के प्रति उदासीनता देखने को मिली है। हिंदू संस्कृति के प्रभाव से अब एक एक जनजाति में अनेक ऐसे समूह बन गए हैं जिन्हें एक दूसरे से ऊँचा और नीचा भी समझा जाता है। ऊंच नीच का भेदभाव अब जनजातियों में तरह तरह के संघर्ष और तनाव पैदा करने लगा है। प्रत्येक समुदाय की संस्कृति का विकास अपने प्राकृतिक पर्यावरण के पर्यावरण से अनुकूलन करने के लिए होता है। ईसाई संस्कृति का प्रभाव बढ़ने से व्यवहार के तरीके कमज़ोर हो गए, ठीक है। और क्या है, भारत में विभिन्न क्षेत्रों में आदिवासियों ने अपने पास के क्षेत्र जैसे हिंदी, कन्नड़, तेलुगु, तमिल, असम भाषा का उपयोग करना शुरू कर दिया और अपने आप को श्रेष्ठ समझने लगे। संस्कृति ग्रहण, संस्कृति के अनुसार समाजीकरण और मनोरंजन की सुविधाएँ मिल जाती थी, पर सांस्कृतिक ग्रहण के प्रभाव से जब युवा गृह विघटित यहाँ समाप्त होने लगे तो ऐसी कोई संस्था नहीं रही जिससे लोगों को अपनी संस्कृति का सही प्रशिक्षण मिल पाता। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम है स्वास्थ्य की समस्या, मतलब हेल्थ प्रॉब्लम। परंपरागत रूप से जनजातियों को जंगल और पहाड़ों से इस तरह की वस्तुएँ मिलती थी जिससे वो अपना पोषण और चिकित्सा से संबंधित ज़रूरत को भी पूरा करते थे। शहद, जड़ी बूटी, फल, खाने योग्य कंदमूल, जानवर का मांस, मछली, तेंदू के पत्ते, ताड़, महुआ से बनने वाली शराब, स्वच्छ पानी, इस तरह की वस्तुएँ हैं जो शासन व्यवस्था के द्वारा जनजातियों को इन चीज़ों के संग्रह से रोक दिया गया। ठीक है, शासन व्यवस्था के द्वारा जनजातियों को जब इन चीज़ों के संग्रह से रोक दिया तो उनके सामने पौष्टिक आहार की समस्या पैदा हो गई और जनजातीय क्षेत्र में सरकार ने स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना ज़रूर करी, लेकिन चिकित्सा सुविधाओं की कमी के कारण जनजातियों में नई नई बीमारियाँ फैलनी शुरू हो गई और जनजातियों के जीवन में आज गंदगी की समस्या बहुत तेज बढ़ रही है। इसलिए मजूमदार ने लिखा है, क्या लिखा है मजूमदार ने, कि भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र जैसे अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय में ईसाई धर्म को मानने वाले आदि आदिवासी जो थे, आदिवासियों की संख्या बहुत ज़्यादा है। ओके, इस दशा में आदिवासियों के सामने स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ भी पैदा होने लगी। अब नेक्स्ट है शिक्षा संबंधी समस्या, मतलब एजुकेशनल प्रॉब्लम।
एजुकेशनल प्रॉब्लम में देखिए, निर्धनता के कारण अधिकांश लोग अपने बच्चों को स्कूल भेजने की अपेक्षा उन्हें खेती में लगा देते हैं। ओके, स्कूल में प्रवेश लेने वाले अधिकांश बच्चे प्राथमिक शिक्षा लेने के बाद भी स्कूल जाना बंद कर देते हैं। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के बाद युवक को अपनी आ, अपनी संस्कृति को तिरस्कार की निगाह से देखने लगते हैं। मतलब उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले युवक अपनी संस्कृति को तिरस्कार की निगाह से देखने लगते हैं। जनजातीय क्षेत्रों में कृषि और व्यवसाय से संबंधित शिक्षा की आज भी कमी है। ओके, तो ये एजुकेशनल प्रॉब्लम भी हो गई है। अब है राजनीतिक समस्या, मतलब पॉलिटिकल प्रॉब्लम। पॉलिटिकल प्रॉब्लम मतलब राजनीतिक दल जनजाति में ऐसी बातों का प्रचार करते हैं जिससे जनजाति में तरह तरह के असंतोष पैदा होने लगते हैं। ओके, फलस्वरूप जनजातियों में जब आंदोलनकारी प्रवृत्तियाँ बढ़ने लगी तो स्वतंत्रता से पहले भी जनजातियों द्वारा कुछ आंदोलन किए गए थे। अब नेक्स्ट है विकास कार्यक्रम में समस्याएँ, मतलब प्रोग्रामिंग डेवलपमेंट प्रॉब्लम। जनजाति को दी जाने वाली वर्तमान सुविधाओं से उनकी दशा में काफी सुधार हुआ। इसके बाद भी यह सच है कि विकास कार्यक्रम ने जनजातियों में नई समस्याएँ पैदा की है। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट है आपका जनजातीय कल्याण के प्रयत्न। ओके, अब है जनजातीय कल्याण के प्रयत्न, efforts for tribal welfare. Okay, efforts for tribal welfare. Bharat में जनजातियों की विभिन्न समस्याएँ तथा उनके कारण होने वाले आंदोलनों के फलस्वरूप यह स्पष्ट हुआ कि विभिन्न कल्याण कार्यक्रम के द्वारा जनजातियों की दशा में सुधार करके उन्हें राष्ट्र की मुख्यधारा से जोड़ा जा सकता है। इसके फलस्वरूप सरकार द्वारा जनजातीय कल्याण के लिए अनेक प्रयत्न किए गए। संक्षेप में इन्हें निम्नांकित रूप से समझाया, समझा जा सकता है। ओके, फर्स्ट क्या है? संसद और विधानसभाओं में आरक्षण। संसद और विधानसभाओं में आरक्षण। नेक्स्ट क्या है? सेवाओं में आरक्षण। थर्ड है शिक्षा की विशेष सुविधाएँ। फोर्थ अत्याचारों की रोकथाम। फिफ्थ है जनजाति विकास कार्यक्रम। और सिक्स है सहकारी विपणन का सहकारी विपणन का विकास। ओके, पुनर्वास की सुविधाएँ और अन्य कल्याण प्रयत्न। Okay, so this is the point of the efforts for tribal welfare. Okay, so this is the major problem of the tribes and the efforts for tribal welfare. Thank you for watching this YouTube channel.